हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का genuine classes में। सभी प्यारे विद्यार्थियों को नमस्कार। ptet 2024 की पहली allotment list 19 जुलाई, यानी दोस्तों कल आपकी लिस्ट आ चुकी है। आपने देख लिया है कि आपको कॉलेज अलॉट हुई है या नहीं हुई है। तो बहुत सारे विद्यार्थियों को कॉलेज अलॉट हो गई है, लेकिन आप में से कुछ विद्यार्थी हैं जिनको कॉलेज अलॉट नहीं हुई, स्पेशली साइंस वाले जो स्टूडेंट हैं, दो वर्षीय यहाँ पर साइंस वाले, तो उनकी कट ऑफ हर साल ज्यादा रहती है, इस बार भी ज्यादा गई है। जिनके 350 नंबर है उनको भी कॉलेज अलॉट नहीं हुई है। तो परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। मैं आपको बताऊंगा कि इसी साल अगर आपके कम नंबर भी हैं, ptet में आपको कॉलेज नहीं भी मिली है, तो कैसे आप B.ED कर सकते हैं। और इसके अलावा दोस्तों और भी बहुत सारे यहाँ पर रीजन है जो आपको B.ED करनी चाहिए। और ptet के कुछ दो नियम भी यहाँ पर सामने आए। पहला जो नियम है दोस्तों कि इस बार अपवर्ड मूवमेंट इन्होंने बंद कर दिया। अब अपवर्ड मूवमेंट बंद करने से क्या हुआ है कि अगर आपको मनपसंद कॉलेज नहीं मिली और जो कॉलेज राजस्थान में आपको अलॉट हुई है वहीं से आपको B.ED करना पड़ेगा, आप कॉलेज को चेंज, चेंज यहां पर नहीं कर सकते। इसके अलावा दोस्तों दूसरा जो नियम है कि भाई जो आपने कॉलेज चॉइस भरी है, मान लीजिए एक स्टूडेंट ने 30 कॉलेज भरी है और 30 में से आपको कॉलेज नहीं मिली और पूरे राजस्थान में कहीं पर भी आपको कॉलेज दे दी गई है और अब वो चेंज भी नहीं होगी, क्योंकि कुछ स्टूडेंट है जिन्होंने ऑल राजस्थान नहीं किया, सिर्फ 20 कॉलेज भरी है, तो उन 20 के अलावा कॉलेज मिल गई और दूर भी मिल गई है। बहुत सारे कॉल मैसेज आए, सर मैं जयपुर रहती हूं और मुझे गंगानगर कॉलेज मिल गई, झुंझुनू कॉलेज मिल गई, तो जाना काफी मुश्किल है, क्योंकि दो वर्षीय जो कोर्स है आपको जाना भी पड़ेगा, आपको अटेंडेंस लगानी पड़ती है। अगर आप राजस्थान से B.ED कर रहे हैं तो बहुत सारे यहाँ पर दोस्तों आपको काम करने ही पड़ते हैं कि भाई रेगुलर जाना पड़ता है, फाइल बनानी पड़ती है, एग्जाम देना पड़ता है, सारा प्रोसेस होता है। अब मैं आपसे कहूं कि इस साल ही आप B.ED करें, अपनी साल को बचाएं और आप दोस्तों B.ED यहां पर कर सकते हैं हरियाणा से। हरियाणा से B.ED करने के क्या फायदे होते हैं? एक तो आपको यहां पर रेगुलर क्लासेस के लिए जाना आना नहीं पड़ता, ओनली एग्जाम और प्रैक्टिकल के लिए आपको जाना पड़ेगा। और हरियाणा से मैं 3-4 साल से आपको बता ही रहा हूं कि काफी आसान है, बहुत सारे विद्यार्थी वहां से प्रत्येक साल जो है B.ED भी कर रहे हैं और सरकारी नौकरी भी लग रहे हैं। तो इस बार आपको बहुत सारे B.ED के बेनिफिट भी देखने को मिलेंगे, इसलिए विद्यार्थी B.ED करना चाह रहे हैं। क्योंकि इस बार क्या हुआ है, जब से यहाँ पर दोस्तों बयान सामने आया सीएम का कि भाई जो आपके राजस्थान सरकार उसका बयान सामने आया कि हम 50% रिजर्वेशन देंगे महिलाओं को प्रथम लेवल यहाँ पर शिक्षक भर्ती में, तो जो बीएसटीसी के स्टूडेंट है उनका रुझान कम हो गया है और B.ED में यहाँ पर जो ग्रेजुएट कैंडिडेट है इनका जो रुझान है वो बढ़ गया है, क्योंकि वो चाहते हैं कि यहाँ पर हम सेकंड ग्रेड के लिए, फर्स्ट ग्रेड के लिए और लेवल 2 के लिए तैयारी करें, क्योंकि लेवल फर्स्ट में यहाँ पर दोस्तों अब कंपटीशन बहुत ज्यादा बढ़ गया है और हमारी सीटें भी यहाँ पर कम हो गई हैं। तो इसलिए दोस्तों B.ED आपको इसी साल करना चाहिए। और राजस्थान में अगर आपके कम नंबर हैं, ptet में आपका नंबर नहीं आया तो कोई बात नहीं, आप हरियाणा से B.ED कर सकते हैं। और हरियाणा से जो आपकी B.ED होती है दोस्तों, ये भी आपके जो NCTE Approved जो कॉलेज होती है, जो गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज होती हैं, उनसे आपको B.ED करने का मौका मिलता है। और पूरे भारत में कोई भी वैकेंसी निकलती है, चाहे राजस्थान में शिक्षक भर्ती निकले या पूरे इंडिया में कहीं पर भी KVS, NVS, D triple S B board में, सभी में जब जो शिक्षक भर्ती निकलती है उसके लिए आप एलिजिबल हैं। और बहुत सारे स्टूडेंट हर साल करते भी हैं यहाँ से B.ED.
तो पिछले तीन चार साल से तो मैं आपको गाइड कर रहा हूं कि न्यू एजुकेशन जो आपके न्यू एजू हब है, ये इंस्टीट्यूट आपको यहां पर जो है हरियाणा से बीएड करवाते हैं, डायरेक्ट बीएड करवाते हैं, सिर्फ एग्जाम और प्रैक्टिकल देने आपको जाना पड़ता है। इसके अलावा ये लोग आपकी हेल्प भी करते हैं, आपके जो यहाँ पर नोट्स हैं या जो भी बुक वगैरह है वो भी आपको प्रोवाइड करते हैं पढ़ने के लिए, जिसे कि आप घर बैठ के पढ़ सकते हैं। अगर आपको कभी एग्जाम के लिए जाना आना भी पड़ता है तो पूरा ट्रेवल का ये भी मैनेजमेंट देखते हैं। तो सारी तरह से हेल्प आपकी करेंगे, एडमिशन से लेकर दोस्तों एग्जाम तक, डिग्री दिलाने तक की आपकी हेल्प करेंगे और बहुत आसानी से आपको यहां पर जो है पूरा प्रोसेस आपको समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों परेशान होने की बात नहीं है, अगर आप इसी साल बीएड करना चाहते हैं तो हरियाणा से करिए और न्यू एजू हब आपकी हेल्प करेगा। साथ ही NCTE Approved गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज में आपको बीएड और बीएसटीसी करने का मौका मिलेगा। साथ ही मैं आपको बता देता हूं कि यहां पर कोई एंट्रेंस एग्जाम नहीं है, डायरेक्ट एडमिशन है, रजिस्ट्रेशन ओपन हो चुके हैं, Lowest Course Fee है यहां पर, ठीक है ना। इसके अलावा यहां पर स्टूडेंट हेल्प डेस्क भी आपको मिलेगी और कभी भी आप इनसे बात कर सकते हैं, ऑफलाइन ऑनलाइन आप मिल भी सकते हैं दोस्तों इनसे जाके। इनका जयपुर में इंस्टीट्यूट है, यहां पर मैं बता देता हूं, और इनके ये मोबाइल नंबर हैं, ठीक है ना, double eight two four eight six eight one zero seven, eight nine double five eight seven six eight three one. तो इनसे आप संपर्क कर सकते हैं, पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, कैसे एडमिशन होगा, क्या फीस लगेगी, कैसे एग्जाम होगा, सारा प्रोसेस ये बता देंगे। बस मैं आपको इतना यहाँ पर दोस्तों आ, आपको इतना गाइड कर सकता हूं और इतना विश्वास दिला सकता हूं कि बिल्कुल यहां पर लीगल ये इंस्टीट्यूट है और कई सालों से, तेरह सालों से यहां पर ये काम कर रहा है और तीन चार साल से तो मैं ही आपको वीडियो बनाकर बता रहा हूं न्यू एजू हब के बारे में कि ये यहां पर बीएसटीसी भी करवाते हैं, बीएड भी करवाते हैं, बीपीएड भी करवाते हैं। तो जो भी कोर्स आप करना चाहते हैं, इसी सेशन में करना चाहते हैं, तो आप एडमिशन यहां पर ले सकते हैं। इनकी कॉन्टैक्ट जो डिटेल है डिस्क्रिप्शन में मैं आपको उपलब्ध करवा दूंगा, बाकी आप देख सकते हैं स्क्रीन पर पोस्टर में भी यहां पर डिटेल मौजूद है। तो आप इनसे कॉन्टैक्ट करें, संपर्क करें और आज ही एडमिशन लेकर इसी साल अपना बीएड कंप्लीट करें। धन्यवाद।